आज का जो हमारी क्लास है बेसिकली वो है Computer Network, मतलब बेसिक पढ़ने वाले हम नेटवर्किंग का, और नेटवर्किंग काफ़ी बड़ा टॉपिक है बट उसकी कुछ बेसिक चीज़ें पढ़ने वाले हैं आज हम इसमें क्लास में। तो Computer Network होता क्या है? Computer Network ग्रुप है किसका? कंप्यूटर्स का। अगर किसी भी चीज़ की नेटवर्किंग की बात होती है तो that means क्या होता है? ग्रुप। अगर पर्सन की नेटवर्किंग की भी बात होती है तो जहाँ पर्सन बहुत सारे कलेक्ट हो जाते हैं तो वो ग्रुप हो जाता है। वैसे ही Computer Network भी कब कर सकते हो आप? जब बहुत सारे कंप्यूटर्स हों उनको कनेक्ट किया है तो उसको बोलते हैं कंप्यूटर का नेटवर्क बनाना। ठीक है, तो Computer Network होता क्या है? बेसिकली Computer Network ग्रुप है कंप्यूटर्स का दैट यूज़ करता है set of common communication protocol. ठीक है, कुछ कॉमन प्रोटोकॉल्स हैं जो यूज़ होती हैं ओवर डिजिटल इंटरेक्शन। अब मेन क्या है, उसका पर्पस क्या है? For the purpose of sharing resources located on और प्रोवाइडेड बाय नेटवर्क नोड्स। इसमें दो चीज़ों की नीड होती है, आइडेंटिफाई बाय होस्ट नेम और नेटवर्क एड्रेस। अब आप थोड़ा सा इस चीज़ को समझिए, हम कंप्यूटर नेटवर्किंग कर क्यों रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं जिससे कि हम रिसोर्सेज को शेयर कर सकें। ठीक है, अब आप इस बात को ऐसे समझिए, हम अकेले हैं, हम अकेले अपनी लाइफ स्पेंड कर सकते हैं, बट हम की ज़रूरत क्यों होती है? क्यों हम सारे काम खुद नहीं कर सकते? हमें कहीं ना कहीं डिपेंड होना पड़ता है दूसरे पर्सन पे। एक अकेला इंसान की सर्वाइवलिटी मुश्किल होती है। तो that means काम क्या होता है, डिवाइड होते हैं। हम कुछ सर्विसेज किसी और की हैं वो हम ले लेते हैं, हम किसी को किसी और फील्ड की सर्विसेज प्रोवाइड कर देते हैं। तो that means लोगों का नेटवर्क इसीलिए बनाया जाता है कि सब अलग-अलग सेक्टर में हो, हमें जिस चीज़ की नीड हो, अब हम लोग आज बीमार हो जाएं और कोई नहीं है तो हमें हमारा ट्रीटमेंट कैसे होगा अगर सब इंडिविजुअली, हम कहाँ जाएंगे? हॉस्पिटल जाते हैं। तो हॉस्पिटल वाले लोग क्या करते हैं, उनका एक काम है ना एक पेशेंट को सही करना। अब हमें पैसे जमा करने हैं, उसको सिक्योर रखना है, हम कहाँ जाते हैं? बैंक जाते हैं। मतलब हर फील्ड के लोग अवेलेबल हैं। तो इस तरीके से ही कंप्यूटर का भी बेसिकली काम क्या है, हम उसकी नेटवर्किंग कर क्यों रहे हैं, उसका पर्पस क्या है? तो पर्पस यही है कि हमें रिसोर्सेज शेयर करने हैं। अब नेटवर्किंग नहीं है तब क्या होगा, एक ऑफिस में बीस सिस्टम है और वहाँ से सब में प्रिंट आउट निकालना है तो बीस प्रिंटर भी लगाने पड़ेंगे। आप प्रॉब्लम समझो पहले, हमें ट्वेंटी प्रिंटर्स भी लगाने पड़ेंगे तभी हम प्रिंट आउट निकाल पाएंगे। हम क्या चाहते हैं कि प्रिंटर एक या दो ही हों और हमें हर सिस्टम के लिए इंडिविजुअल प्रिंटर ना लगाना पड़े। तो that means एक प्रिंटर से हम दस लोग काम कर पाएँ या बीस लोग ही प्रिंट निकाल पाए, क्योंकि इतने तो कोई भी प्रिंट नहीं निकालता, बहुत ज़्यादा ही काम वैसा हो। अब मान लो मुझे एक दिन में सिर्फ दस प्रिंट की ज़रूरत है, लेकिन मेरे पास सेपरेट प्रिंटर है, तो that means कि पूरी ऑर्गेनाइजेशन में बीस बीस हज़ार के दस प्रिंटर लगाए तो दो लाख कॉस्ट आ गई। आप समझो ना, तो रिसोर्सेज शेयर हो जाएगी, यानी कि एक या दो प्रिंटर से काम हो जाए, बीस हज़ार या चालीस हज़ार से काम हो जाए और बीस के बीस लोग उसको यूज़ कर ले, तो हो गया रिसोर्स शेयरिंग। ये एक एग्जाम्पल है। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि Computer Network, हम कंप्यूटर नेटवर्किंग की नीड क्या है। हम एक और डेफिनेशन देखते हैं। अ Computer Network क्या है? Is a group of computer.
ग्रुप है कंप्यूटर्स का लिंक करते हैं ईच अदर एक दूसरे के साथ that enables the computer to communicate करना विद अनदर कंप्यूटर के साथ। एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट करना है शेयर their resources resources को शेयर करना डेटा भी शेयर कर सकते हैं एंड एप्लीकेशन भी और शेयर कर सकते हैं। तो ये है बेसिक Computer Network क्या है। अब इसके लिए हम नेटवर्किंग करने के लिए यूज़ करते हैं नेटवर्क तो उसमें हम देखते हैं सबसे पहले LAN. LAN क्या होता है? Local area network. Local area network is a group of computers, ठीक है, connected to each other in a small area such as building और ऑफिस। LAN क्या है? बेसिकली ग्रुप है कंप्यूटर्स का जो कनेक्टेड होते हैं कंप्यूटर एक दूसरे के साथ, लेकिन एक स्मॉल एरिया में, मतलब बहुत बड़ा नहीं, एक बिल्डिंग के अंदर सारे सिस्टम्स कनेक्ट हो सकते हैं, एक ऑफिस के अंदर हो सकते हैं, तो वो क्या हो गया? LAN. LAN is use for connecting two और more personal computers through a communication medium. किसके थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं हम? ट्विस्टेड पेयर के थ्रू, कोएक्सियल केबल के थ्रू। तो ये सारे मीडियम्स हैं, मतलब केबल्स के, इनके थ्रू हम कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर सकते हैं। The data is transferred at extremely faster rate. Data transfer होता है बहुत fastly in a local area network, ठीक है। Local Area Network provide कराता है हायर सिक्योरिटी। That means आप ऐसे समझो एक ही बिल्डिंग में या फिर एक ही ऑफिस में तो सारे सिस्टम्स LAN के थ्रू कनेक्टेड हैं। अब उसमें क्या होगा, वो पास पास हैं सारे सिस्टम, तो क्या होगा, सिक्योरिटी भी ज़्यादा रहेगी उस चीज़ को ट्रांसफ़र करने में और स्पीड भी फास्ट रहेगी। अब मुझे एक मैसेज अपने पास वाले पर्सन को पहुंचाना है तो मैं उतना ईजिली पहुंचा सकती हूँ, उतना सिक्योरली पहुंचा सकती हूँ, एज़ कंपेयर टू मुझे एक मैसेज ऐसे पर्सन को पहुंचाना है जो मुझसे दस किलोमीटर डिस्टेंस पर है। आप समझ गए ना मेरी बात? तो वैसे ही LAN में, ठीक है, तो कम्युनिकेशन एक लिमिटेड एरिया में ही होता है, then वो सिक्योर भी रहता है और फास्टर भी रहता है। आप इसका डायग्राम देख सकते हो, यह LAN का डायग्राम। अब बात कर लेते हैं एडवांटेज की LAN की। फर्स्ट है रिसोर्स शेयरिंग, जैसा मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ अभी प्रिंटर वाला example. Sharing of resources such as hard disk driver, DVD driver, printers, printers मैंने बताया था अभी, are made easy in Local Area Network. तो एक तो रिसोर्स शेयर कर लिया, डीवीडी शेयर कर सकते हो, हार्ड डिस्क ड्राइवर शेयर कर लिया। Software sharing, a single computer with the licence software can be shared among other users in the network. That means कि जैसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जिनके लाइसेंस वर्जन्स होते हैं, तो अगर आप जितने सिस्टम के लिए खरीदोगे फिर आपको उतनी कॉस्ट पे करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आपने क्या किया, एक के लिए परचेज कर लिया शेयरिंग वाला, then क्या हो सकता है आपको सारे सिस्टम से शेयर वो कर सकते हो, तो आपकी कॉस्ट सेव हो जाएगी। सेंट्रलाइज डेटा, सेंट्रलाइज का मतलब होता है एक ही लोकेशन पे। As mention earlier, data of users are located as centralize server, एक ही जगह, any work station in a particular network can be used to access this information, ठीक है। सेंट्रलाइज में वो क्या कर पाएगा, एक्सेस कर सकता है एक जगह डेटा, यानी कि सारे के सारे लोग एक जगह ही डेटा को स्टोर करेंगे। नेक्स्ट है इंटरनेट शेयरिंग। अब इंटरनेट का एक कनेक्शन ले लेते हैं हम, ऐसा तो नहीं होता ना पर्स, हर पर्सन के लिए अलग ले रहे हैं, एक ही घर में एक ही ऑफिस में वाईफाई से सबको कनेक्ट कर देते हैं। नहीं तो क्या होगा, जितने सिस्टम्स हैं जितनी डिवाइसेज हैं हर एक के लिए अगर हम एक एक कनेक्शन लेने लग जाएँ तो हमारे कितना कॉस्टली बैठेगा। तो वैसे ही आप समझ लो इस चीज़ को, या फिर एक डेडिकेटेड कनेक्शन है, नेटवर्किंग के थ्रू लिंक कर दिया, then सब उसको शेयर करें। तो इंटरनेट शेयरिंग क्या होगा, LAN has the capability to share internet connection among all the LAN users. ठीक है, one single computer with internet connection share कर सकते हैं internet with all the connected computers. ये उसके एडवांटेज थे। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, डिसएडवांटेज क्या है। हाँ, जब आप उसको सेटअप करोगे फ़ायदा तो बहुत है, बट सेटअप में कॉस्ट होगी हाई। तो high setup cost, the initial cost of installing Local Area Network is high because there is special software required to make a server. क्योंकि इतना इजीली नहीं हो पाता सारा काम, तो हमें एक हाई सेटअप की नीड होगी, एक स्पेशल सेटअप की। तो बेसिकली उसके लिए थोड़ा सा कॉस्ट पे करना पड़ेगा। तो ये उसका डिसएडवांटेज है, लिमिटेशन है। कवर करता है लिमिटेड एरिया। देखो वैसे तो इसका एडवांटेज ये है क्योंकि लिमिटेड एरिया में इसी वजह से सिक्योर भी है और स्पीड भी ज़्यादा है, बट उसकी एक रेस्ट्रिक्शन भी है कि एक लिमिटेड एरिया ही वो कवर कर सकता है। तो LAN are restricted in size, they cover a small area like a single office, single building और a group of nearby building. Next है MAN Metropolitan Area Network. Metropolitan Area Network क्या है? Metropolitan Area Network is a network that cover a larger geographical area by interconnecting different LAN, different LAN to form a larger network. ठीक है, गवर्नमेंट एजेंसी यूज करती है मैन का to connect the citizens and private industries. MAN various LANs are connected each other through a telephone exchange line. It has higher range than LAN. आप ये कह सकते हो मेट्रोपॉलिटन एरिया लैन से तो बड़ा है, जैसे लैन का क्या है वो एक ही बिल्डिंग में है या एक ही ऑफिस में, बट मैन क्या है एक बेसिकली एक सिटी कवर कर सकता है। अब ऐसा भी हो सकता है कि कोई सिटी बहुत बड़ा हो तो वो पूरा सिटी कवर नहीं करेगा, सिटी का काफ़ी बड़ा एरिया कवर करेगा। अगर स्मॉल सिटी है तो वो पूरा कवर कर सकता है। तो मैन बेसिकली क्या है, लैन से तो बड़ा है और वैन से छोटा है। आगे हम वैन पढ़ेंगे, उसमें क्या है, रेंज बढ़ गई उसकी, मतलब ज़्यादा बड़े एरिया में हम अपना डेटा शेयर कर पाए। अब आप देख सकते हो ये एग्जाम्पल है मैन का। ये नेक्स्ट है यूजेस क्या है? MAN is use in communication between the bank in a city. It can be use in airline reservation, ठीक है। It can be use college within a city, एक सिटी के अंदर। It can also use communication military, मतलब एक स्मॉल एरिया कवर नहीं करता, उससे बड़ा एरिया कवर करता है एक सिटी की जैसा, जैसे कॉलेज है एक सिटी या एयरलाइन रिजर्वेशन है या मिलिट्री में बात कर लें तो ये सारी चीज़ें कवर करता है। तो इस तरह से कुछ यूजेस हैं इसके। बाकी देखते हैं नेक्स्ट वैन। वैन नेम से ही क्लियर है, Wide Area Network, एक बहुत बड़े नेटवर्क की बात हो रही है, ठीक है। Wide Area Network क्या है? इज ए नेटवर्क है दैट एक्सटेंड करता है over a large geographical area such as state, countries. Wide area network is a quite bigger network than the LAN. Wide area network क्या है? बिगर नेटवर्क है, ठीक है, लैन से भी बड़ा है, ये मैन से भी बड़ा है। Wide area network is not limited to a single location but span it spans over a large geographical area, बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है, through a telephone line, fibre optic cable, satellite link, ठीक है। The internet is one of the biggest WAN. Internet क्या है? एक बिगेस्ट वैन है इन द वर्ल्ड, ठीक है, यानी ये कहीं से भी हम कहीं भी एक्सेस कर पा रहे हैं। और wide area network is widely used in the field of business, government, education. कहीं पे भी हो सकता है, आप एक स्टेट में से दूसरे स्टेट को भी कनेक्ट कर सकते हो, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में भी आप बात कर सकते हो, मतलब कहीं पर भी। तो बहुत बड़ा नेटवर्क है। तो wide area network is widely use in the field of businesses, government and education. देख सकते हो उसका डायग्राम। अब नेक्स्ट देखते हैं उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज। एडवांटेज क्या है? Geographical area. Wide area network provide कराता है एक लार्ज जियोग्राफिकल एरिया, ठीक है। Suppose if the branch our office is in a different city, branch जो है ऑफिस की वो कहाँ है? एक डिफरेंट सिटी में, then we connect, we can connect with them through WAN, ठीक है। यानी कि डिफरेंट सिटी में आपकी ब्रांच, तो आप नेट के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो, वैन के through. Internet provide a lease line through which we can connect with another branch के थ्रू, दूसरी ब्रांच से कनेक्ट कर सकते हो। सेंट्रलाइज डेटा, ठीक है, इन केस ऑफ वैन में डेटा को सेंट्रलाइज कर सकते हो। Therefore we do not need to buy the image files and backup server. एक ही जगह सब चीज़ स्टोर होगी तो कोई भी कहीं से भी फैच कर पाएगा। Get updated files, software companies work on live server पे वर्क करती हैं। The programmers get the updated files within second. Software company क्या करती है? वर्क करती है किसके साथ? लाइव सर्वर के साथ। The programmers get the updated files Within seconds. Exchange messages, WAN network में मैसेज आर ट्रांसमिटेड होते हैं fast. The web application like Facebook, WhatsApp, Skype, ये सब क्या है, हम मैसेज को एक्सचेंज कर पाते हैं, इन पर कम्युनिकेट कर साथ कर पाते हैं फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। तो ये सब क्या है, एडवांटेजेस हैं। अभी और भी एडवांटेज है, लाइक शेयरिंग सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज, ये तो कॉमन ही है। WAN network we can share कर सकते हो software resources like hard drive, RAM. Global business, यानी कि आपका जो बिजनेस है वो ग्लोबली है, तो आप वैन के थ्रू सब चीज़ों को मैनेज कर सकते हो। We can do the business over the internet globally. अब उसकी कुछ लिमिटेशंस देखते हैं। Advantage of wide area network क्या क्या है? सिक्योरिटी इशू, नीड्स फायरवॉल और antivirus software, high setup cost, troubleshooting problem. क्या क्या है? जैसे मैंने बोला सिक्योरिटी इशू, इसमें क्या है, WAN network बहुत बड़ा है तो मतलब दूर तक चीज़ें जाएंगी। जब चीज़ें डिस्टेंस कवर करती हैं तो ऑब्वियसली सिक्योरिटी उनकी कम हो जाती है। तो अब WAN network has more security issue as compare to LAN and MAN network, as all the technologies are combined together that create करता है द सिक्योरिटी प्रॉब्लम, क्योंकि एक डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। Need firewall, firewall and antivirus software. Data is transfer on the internet, data internet से ट्रांसफर होगा, which can be change, change किया जा सकता है, हैक किया जा सकता है by the hackers. So the firewall need to be use. उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, firewall. Some people can inject the virus, किसी रीजन से virus in our system, so antivirus needed. Virus से प्रोटेक्ट करने के लिए एंटीवायरस यूज़ करेंगे। तो high setup cost and installation of cost WAN network high है, as it involve the purchasing of router, switches, तो ऑब्वियसली ऐसा परचेज करेंगे तो कॉस्ट हाई होगी, बट ऑब्वियसली हमें अपना गोल अचीव करना है और बिजनेस जैसे कर रहे हैं तो सपोज हमें उससे इनकम होनी है तो वो कवर अप हो जाए। बट ये इसके क्या है डिसएडवांटेज, क्योंकि इनिशियल इसकी कॉस्ट हाई है। ट्रबल शूटिंग प्रॉब्लम, ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक बहुत बड़ा एरिया है, अगर कहीं पे कोई प्रॉब्लम आ गई तो हमें ईजिली फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे। It covers a large area, so fixing the problem is difficult. तो ये हमने तीनों नेटवर्क पढ़े हैं, ठीक है। अब आपको ये तीनों के बारे में, जैसे मैंने लिखा है लैन, वैन और मैन, ठीक है। अब ये आपने तीनों पढ़ लिए, उसमें से आपको लैन, वैन, वैन इनकी तीनों की फुल फॉर्म्स क्या हैं ये बताना है, और तीनों में से अगर हमें एक डिस्टेंस के लिए यूज़ करना है, बहुत बड़ा एरिया कवर करना है, तो हम कौन सा यूज़ करेंगे। सेकंड आपको ये बताना है। और अगर हमें एक पास के लिए यूज़ करना है जहाँ हमारे लिए सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है बट हमारी डिस्टेंस कम है, तो वहाँ हम कौन सा नेटवर्क यूज़ करेंगे। ठीक है, अब आगे नेक्स्ट करते हैं Network Topology. ठीक है, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है Network Topology. तो Network Topology में सबसे पहले हम टोपोलॉजी समझ लेते हैं। टोपोलॉजी डिफाइन करता है स्ट्रक्चर किसका, नेटवर्क का, of how all the components are interconnected to each other, कैसे कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे के साथ। ठीक है, तो बेसिकली हम इसमें टू टाइप्स हैं टोपोलॉजी के, physical and logical. Physical topology क्या है, जियोमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन है सारे नोड्स का। ठीक है, जिसमें हम नोड्स को, नोड्स का मतलब क्या है, सिस्टम कैसे कनेक्ट करेंगे। अब आप देख सकते हो टा-, टाइप्स ऑफ नेटवर्क टोपोलॉजीज, कौन कौन सी टोपोलॉजीज हैं, bus topology, ring topology, star topology, tree topology, mesh topology. ठीक है, तो ये टाइप्स हैं टोपोलॉजीज के, फाइव टाइप्स हैं। अब उसमें सबसे पहले हम दे-, देखते हैं bus topology. The bus topology is design in such a way that all the stations are connected through a single cable. ठीक है, Bus Topology क्या है, डिजाइन एक वे में all the stations are connected and through a single cable known as, उसको क्या बोलते हैं, बैकबोन केबल। आपके जैसे ही मैं आपको बोल रही हूँ Bus Topology, सबसे पहले आप बस को एज्यूम करो। बस में हम सब लोग ट्रेवल करते हैं तो वही बस है, नाम उसी के उस पर रखा है। तो Bus Topology में जैसे बताया कि सारे स्टेशन कनेक्टेड हैं, ठीक है, कनेक्टेड हैं किसके थ्रू, एक ही सिंगल केबल के थ्रू। तो वो क्या हो गई, उसकी बैकबोन। ईच नोड, जब हम यूज़ करेंगे नोड तो आप समझ जाना सिस्टम की बात हो रही है। Each node is either connected to backbone, यानी कि हर सीट बस की पूरी जो है उससे कनेक्टेड है। When a node want to send a message over the network, कोई मैसेज सेंड करना चाहता है, it puts a message over the network. यानी कि अगर आपको सबसे पीछे वाली सीट पर बैठना है तो आप क्या करते हो बस में, क्या डायरेक्टली पीछे पहुँच जाते हो? नहीं, आप स्टार्टिंग से जाओगे, जाते जाओगे, जाते जाओगे, तब लास्ट वाली सीट पर आप बैठ पाते हो। वैसे ही बस के साथ है, अगर किसी को कोई मैसेज भेजना है तो उसे सारे उससे होके जाना पड़ेगा। तो लास्ट लाइन यही है, when a node want to send a message over the network, it puts a message over the network, all the stations available in the network will receive the message whenever it has been addressed or not. चाहे अब आप वहाँ से तो जाओगे, मैसेज सबके पास जाता है, चाहे उसको उसकी नीड हो या नहीं हो, फिर जिसके पास अल्टीमेटली पहुँचना है फिर वो उसे रिसीव हो जाता है। ये आप डायग्राम देख सकते हो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप फिगर से बहुत ये बात अच्छे से समझ सकते हो। अब नेक्स्ट देखते हैं एडवांटेज, एडवांटेज क्या है इसके? लो कॉस्ट केबल, ठीक है। नोड्स आर डायरेक्टली कनेक्टेड है केबल के साथ विदाउट पासिंग अ हब। तो जब हब वगैरह की कॉस्ट हमें पे नहीं करनी तो इनिशियली जो इंस्टॉलेशन कॉस्ट है वो क्या हो गई, low. Moderate data speed, coaxial twisted pair cable, mainly use bus based network, तो इनकी कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं है। फैमिलियर टेक्नोलॉजी है, ठीक है। Bus topology is a familiar technology. हाँ, तो बेसिकली बस यही है, फैमिलियर टेक्नोलॉजी की ये इजीली मैनेजेबल है। नेक्स्ट है लिमिटेड फेलियर, मतलब a failure is one node, एक नोड अगर फेलियर हो भी जाएगा तो will not affect other nodes, दूसरे नोड पे इफेक्ट नहीं होगा। अगर हम बात करते हैं उसके डिसएडवांटेजेस की, तो क्या है, एक्सटेंसिव केबलिंग, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, अगर हम उसको इंक्रीज करना चाहें, bus topology is quite simpler but still it require lot of cabling, ठीक है। उसमें क्या है, ज़्यादा केबलिंग की नीड होती है। Difficult troubleshooting, it require specialise test equipment, कुछ टेस्ट इक्विपमेंट की नीड होती है जो डिटरमाइन कर पाते हैं केबल के फॉल्ट्स को, तो वो तो परचेज करने ही पड़ेंगे। रिकन्फिगरेशन डिफिकल्ट, एडिंग करना new devices to network would slow down, यानी कि अगर आप कोई नोड ऐड करते हो तो थोड़ा सा वो स्लो हो जाएगा। नेक्स्ट, ये तो था हमारा Bus Topology. नेक्स्ट है हमारा Ring Topology. Ring Topology में बेसिकली क्या है, Ring Topology आप देख पा रहे हो रिंग की फॉर्म में है बिल्कुल। तो Ring Topology like a bus topology but with connected ends. देख सकते हो इसमें कुछ स्टार्ट कुछ एंड नहीं है, क्योंकि जो एंड है वही फर्स्ट से स्टार्ट है, मतलब नेक्स्ट। तो ये नहीं है कि एंड हो गया और जो फर्स्ट है ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो Ring Topology is like a bus topology, ठीक है, विद कनेक्टेड एंड्स। तो आपको पता चल गया यहाँ पे एंड कनेक्टेड है। The node that receive the message from the previous computer, अगर प्रीवियस कंप्यूटर से मैसेज रिसीव करते हैं, will retransmit to the next node, next node पर रिट्रांसमिट कर देते हैं। डेटा फ्लो होता है इन वन डायरेक्शन में, उसको बोलते हैं जब डेटा एक ही डायरेक्शन में फ्लो होता है यूनिडायरेक्शनल। उसके नेक्स्ट है it has no terminated ends, इसके कोई भी टर्मिनेशन एंड नहीं होते। Each node is connected to other node, हर नोड कनेक्टेड अदर नोड से, हैविंग नो टर्मिनेशन। ये तो आपको क्लियर हो गया, इसमें कोई एंडिंग पॉइंट नहीं है। The data in a ring topology flow a clockwise, किस डायरेक्शन में फ्लो होता है, क्लॉकवाइज। अब एडवांटेज की बात कर लेते हैं, क्या क्या एडवांटेज है। Network management, faulty device can be remove from the network without bringing the network down, ठीक है, उसको हटा सकते हैं। Product availability, many hardware software tools for network operation monitor के लिए अवेलेबल है। कैसे हमें ऑपरेशन परफॉर्म करना है, कैसे हमें उसको वॉच करना है, मॉनिटर करना है, तो उसके लिए अवेलेबल है प्रोडक्ट। कॉस्ट क्या है, twisted pair cabling is inexpensive, मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है और इजीली अवेलेबल है, तो इंस्टॉलेशन कॉस्ट भी लो ही रहती है। रिलायबल है, मोर रिलायबल है network because the communication system is not dependent on a single host पे डिपेंड नहीं रहता है।
रिलायबल है। अगर बात कर लेते हैं डिसएडवांटेज की, तो डिसएडवांटेज क्या है? ट्रबल शूटिंग डिफिकल्ट है, that means fault आ जाए तो it required specialize test equipment to determine the cable faults, यानी कि स्पेशलाइज इक्विपमेंट की नीड है फॉल्ट को फाइंड आउट करने के लिए। If any fault occur in cable then it would disturb, disturb करेगा किसको? Communication for all the nodes के बीच के। Failure, the breakdown is one station lead to the failure of the overall network. Failure क्या है? ब्रेकडाउन करना one station lead to the failure to the overall network. ठीक है, स्टेशन ब्रेकडाउन हो गया तो फेलियर कर देगा पूरे नेटवर्क को। रिकन्फिगरेशन डिफिकल्ट है, ऐड करना न्यू नोड्स, then network क्या हो जाएगा थोड़ा slow down. Delay, communication delay is directly proportional to the number of nodes. जितने ज़्यादा नोड्स होंगे ऑब्वियसली डेटा पहुंचने में उतना टाइम लगाएगा। ठीक है, adding new devices increase the communication delay. अब बात कर लेते हैं next star topology. Star name से ही क्लियर है, तो जो उसकी शेप है ना वो बिल्कुल उसके वर्ड बिल्कुल सेम है। Star Topology इस तरीके से होता है, देख सकते हो ये सारे नोड्स हैं और ये फिर सेंट्रल हब है। Star Topology क्या है? एक अरेंजमेंट है किसका? नेटवर्क का, विच एवरी नोड, हर नोड क्या है? कनेक्टेड है सेंट्रल हब के साथ, स्विचेस या सेंट्रल कंप्यूटर के साथ। ठीक है, सेंट्रल कंप्यूटर को क्या बोलते हैं? सर्वर बोलते हैं। ठीक है, and the peripheral devices attach होती हैं सर्वर के साथ, उनको हम क्या बोलते हैं? क्लाइंट्स। हब और switches are mainly use connection devices in physical star topology में यूज होते हैं, हब भी हो सकते हैं, स्विच भी। Star topology is most popular network, most popular topology है नेटवर्क इम्प्लीमेंटेशन की, मतलब काफ़ी पॉपुलर है ये। तो इसके एडवांटेज भी होंगे डेफिनेटली। एडवांटेज क्या क्या है? Efficient troubleshooting, troubleshooting is quite efficient in star topology as compare to bus topology. ठीक है, ट्रबल शूटिंग क्या है? इफिशियंट है, ठीक है, as compare to bus topology के। लिमिटेड फेलियर है। ईच स्टेशन कनेक्टेड है किससे? सेंट्रल हब से, विच, हब से विद इट्स ओन केबल, सबकी अलग अलग केबल है। Therefore failure in one cable, अगर एक में फेलियर होगा तो अनदर वाले नेटवर्क को इफेक्ट नहीं होगा। फैमिलियर है ये भी, तो star topology is a familiar technology as its tools are cost effective. Easily expandable है, it is easily expandable as new station can be added to open करती है पोर्ट्स को on the hub. Cost effective, star topology network cost effective as it uses inexpensive, क्या यूज़ करते हैं? कोएक्सियल केबल्स। तो ये सारे क्या हैं Star Topology के एडवांटेज, ये काफ़ी पॉपुलर है।
कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। सेंट्रल पॉइंट ऑफ फेलियर, ठीक है, इफ द सेंट्रल हब या स्विचेस गेट डाउन तो ऑल नेटवर्क क्या हो जाएगा, पूरा break. Cable, sometime cable routing because difficult है तो significant amount of routing is required, ठीक है, क्योंकि केबल सबसे कनेक्टेड है। अब बात करते हैं नेक्स्ट Tree Topology. तो कुछ ट्री का जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है, आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारी ब्रांचेस हैं जैसे ट्री की होती हैं। Tree Topology क्या है, कंबाइन करते हैं करेक्टरिस्टिक किसके, बस को मिला दो और स्टार को मिला दो तो क्या बन जाएगा, tree. Tree topology is a type of structure in which all the computers are connected with each other in a hierarchical fashion, ठीक है। Tree Topology क्या है, एक टाइप ऑफ स्ट्रक्चर है, सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे के साथ किसमें, हायरार्किकल फैशन में। Top most node in tree topology is known as, उसको क्या बोलते हैं, रूट नोड, ठीक है। टॉप मोस्ट नोड क्या है Tree Topology का, root node, and all the other node उसको क्या बोलते हैं, descendant node of the root node का, ठीक है। रूट नोड मतलब पहला और बाकी क्या है उसके डिसेंडेंट रूट नोड के। There is only one path exist between two nodes के बीच में फ्रॉम द डेटा ट्रांसमिशन, यानी कि सिर्फ एक ही पाथ अवेलेबल है। Thus it forms parent child hierarchy, इसको क्या बोलते हैं, पेरेंट चाइल्ड हायरार्की। अब बात कर लेते हैं उसके एडवांटेज की। इजीली एक्सपेंडेबल है, वी कैन ऐड करते हैं new devices to the existing network, therefore we can say that that tree topology is easily expandable, easily manageable है। इन Tree Topology क्या है, होल नेटवर्क, पूरा नेटवर्क डिवाइड होता है इनटू सेगमेंट्स में, उसको बोलते हैं star network, which can easily उसको मैनेज और मेंटेन किया जा सकता है। Error detection, error detection, error को फाइंड आउट करना और एरर करेक्ट करना आर वेरी इजी ट्री में। लिमिटेड फेलियर है, break down in one station, अगर एक में ब्रेक डाउन हो भी गया तो इफेक्ट नहीं करेगा एंटायर नेटवर्क को। Point to point wiring, it has point to point wiring for individual segment के लिए। डिसएडवांटेज क्या है, डिफिकल्ट है troubleshooting. If any fault occur in node, अगर नोड में कोई फॉल्ट अकर होगा then troubleshooting find out करना में प्रॉब्लम है, हाई कॉस्ट है। डिवाइस रिक्वायर्ड होती हैं ब्रॉडबैंड के लिए जो कॉस्टली पड़ती हैं। फेलियर है, tree topology mainly relies on main bus cable and failure in main bus cable में अगर डैमेज हो गया तो, तो ऑल ओवर नेटवर्क फेलियर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं Mesh Topology. देख सकते हो ये मैश का ना कंप्लीट डायग्राम नहीं है। मैश में क्या है ना, सारे नोड एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, मतलब ये वाला इससे भी कनेक्टेड होगा तो सारे एक दूसरे से होंगे, तो अभी ये इससे कनेक्टेड होने से रह गया है।
तो आप देख सकते हो Mesh Topology क्या है, is an arrangement है of network in which components are interconnected to each other through various redundant connection. सब एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, इसमें कहीं से भी डेटा कहीं पर भी भेजा जा सकता है। मतलब ये नहीं होता कि पहले वाला दूसरे से कनेक्ट नहीं है, तीसरे से। अगर पांच सिस्टम है तो हर एक कोई पांचों से कनेक्टेड है, उसको बोलते हैं फुली मैश। और जहाँ पे जैसे अभी जो डायग्राम था उसमें क्या था, एक दो नोड कनेक्टेड नहीं थे, तो वो क्या हो गया, पार्शियल। तो Mesh Topology क्या है, एक अरेंजमेंट है नेटवर्क का, जैसे मैंने बता ही दिया, इंटरकनेक्टेड है नोड्स, मल्टीपल पाथ हैं वन कंप्यूटर टू अनदर, क्योंकि आपके पास वन से भी रास्ता है फाइव तक पहुंचने का, ठीक है, टू से भी है, थ्री से भी है। It does not contain the switch and hub, इन सब की ज़रूरत ही नहीं क्योंकि सिस्टम डायरेक्टली कनेक्टेड है। तो it does not contain the switch, hub और any central computer which act as a central point of communication का क्या बन गया, central point. Internet is an example है Mesh Topology का, आप हर सिस्टम पर डायरेक्टली भेज सकते हो। अब थोड़ा इंपॉर्टेंट बात है, Mesh Topology can be formed, एक फॉर्मूला है N into N minus one divided by two. Number of cables, अगर एक नेटवर्क है Mesh Topology का तो उसमें कितने वायर्स यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, कितनी केबल्स यूज़ हो रही हैं, तो आप ये कैसे पता लगाओगे, हम इस फॉर्मूले से। मैं आपको अभी एक इमेज शो करूँगी तो उससे हम देखेंगे कि इसमें कितनी केबल्स अवेलेबल है। अब जो इमेज है वो आप देख सकते हैं, इसमें फाइव नोड्स हैं। अभी जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया वो क्या था, N into N minus one divided by two. तो इसमें फाइव नोड्स हैं। अब मैं आपको इस पर दिखाती हूँ, ये देखिए, N into N minus one, ठीक है, ये पूरा एक साथ है, डिवाइडेड बाई टू। अब मुझे सपोज इसके लिए नंबर ऑफ केबल्स निकालनी है, तो आपको समझना पड़ेगा एन का मतलब क्या है, कितने नोड हैं, तो कितने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो एन यहाँ पे क्या हो गया, फाइव इंटू, अब यहाँ पे क्या लिखूंगी, एन माइनस वन है तो five minus one divided by two, तो five into five minus one क्या हो गया, four divided by two, five into four कितना हो गया, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू, तो ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू कितना हो गया, टेन। यानी कि आपके पास फाइव नोड्स हैं तो टेन क्या है उसकी केबल्स, टेन क्या है उसकी केबल्स। आप इस फॉर्मूले में पुट करोगे तो कितना भी बड़ा क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। और आप वैसे वायर काउंट कर सकते हो, मैं आपको बता देती हूँ, वन टू थ्री फोर, यहाँ से भी वन ये जा रही है, टू थ्री फोर। तो इस तरीके से हर एक से देखोगे तो वन टू, वैसे टोटल वायर्स की बात कर लूँ, one two three four five six seven, ये एट नाइन और ये टेन। टोटल वायर आप वैसे भी गिन सकते हो, टेन आ जाएगा, क्योंकि हर एक से तो वो फोर फोर आएगा ही आएगा, ठीक है, बट वो डबल डबल काउंट हो रही है ना, इसलिए उसका हाफ हो जाएगा। तो अब इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। अब आपको इसको सॉल्व करना है, फाइंड करनी है टोटल केबल्स और उसको आपको कमेंट में मेंशन करना है, ठीक है। फिर आपको पता चलेगा वो सही है या नहीं, कि इसमें नोट्स में उतनी केबल्स हैं या नहीं है। तो इस क्वेश्चन को आपको करना है, तो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है इसका आंसर। नेक्स्ट है, एड, इसका एडवांटेज क्या है Mesh Topology के, रिलायबल है। The mesh topology networks are very reliable, ठीक है, as if any link breakdown will not affect the communication between connected computers. इस बात का मतलब क्या है, अगर एक नोड दूसरे नोड से कनेक्टेड है और केबल ब्रेक भी हो गई, ठीक है, तो क्या होगा, बेसिकली बाकी डेटा सेंड होता रहेगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इसलिए वो क्या हो गया, रिलायबल। फास्ट कम्युनिकेशन है, communication is very fast between the nodes, nodes के बीच में जो कम्युनिकेशन है वो क्या है, फास्ट। ईजियर रिकन्फिग्रेशन, ठीक है, ऐड करना new nodes could not disturb the communication, ठीक है। अब अगर डिसएडवांटेज की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, डिसएडवांटेज क्या है Mesh Topology के, कॉस्ट, क्योंकि इसमें वायर बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है, तो आ mesh topology contain a large number of connected device, ठीक है, such as router, more transmission media. Other topology comparison में मैनेजमेंट क्या है, mesh topology network are very large and very difficult to maintain and manage, ठीक है। If the network non monitor carefully then क्या होगा, कम्युनिकेशन फेलियर हो जाएगा। इफिशियंसी क्या है, redundant connection are high then reduce the efficiency of network. मतलब ज़रूरी नहीं है कि पहले वाले नोड का काम पांच सिस्टम से हो, बट हमने फिर भी कनेक्ट कर रखे हैं, तो क्या होगा, इफिशियंसी उसकी डाउन। तो इस तरीके से ये सारे क्या थे, अरेंजमेंट थे नेटवर्क के, ये सारे टोपोलॉजीज थी। तो बेसिकली आपको ने-, नेक्स्ट में क्या करना है कि कितनी टोपोलॉजीज हमने पढ़ी हैं और सबके बारे में एक एक लाइन जो इसकी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो आपने कितनी टोपोलॉजीज पढ़ी हैं और हर टोपोलॉजी के बारे में आप एक लाइन क्या हो सकती है उसकी मेन लाइन, ठीक है। बाकी नेटवर्किंग का एक नेक्स्ट वीडियो में इसको कवर करेंगे पूरा।